आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। shaheen bagh का प्रदर्शन एक मिसाल बन चुका है। जब shaheen bagh को विदेशों में क्या पूरे भारत में ही शायद कोई नहीं जानता था, लेकिन आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर shaheen bagh की चर्चाएं हो रही हैं। बल्कि देश भर में कहीं भी प्रदर्शन होता है तो उसे shaheen bagh का नाम दिया जाता है। पटना का shaheen bagh, उत्तर प्रदेश का shaheen bagh, केरल का shaheen bagh, इस तरह का नाम दिया जा रहा है। तो shaheen bagh ने एक जो अपनी छवि स्थापित की है इस दौरान, वहाँ की महिलाओं ने अपना जो एक बलिदान पेश किया है, अपनी अपने साहस और वीरता को पेश किया है, तो उससे पूरा देश ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी लोग प्रभावित हैं। आपको याद होगा जर्मनी के छात्र ने जिसको निकाल दिया गया था प्रदर्शन में शामिल होने के कारण, उसने भी चेन्नई से जर्मनी जाकर प्रदर्शनकारियों को सलाम किया था, अपनी फेसबुक वॉल पर भी पोस्ट किया था। तो आप यह बात बिल्कुल मान लें कि जर्मनी हो यानी कि यूरोप की यूरोपीय कंट्रीज में भी, अमेरिकी देशों में भी यह बात बिल्कुल स्पष्ट हो चुकी है कि भारत में एक बहुत बड़ा प्रदर्शन चल रहा है सरकार के खिलाफ। shaheen bagh का प्रदर्शन अभी भी जारी है। हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड के मशहूर निर्देशक anurag kashyap की। वह लगातार ट्वीट कर रहे थे सरकार की नीतियों के खिलाफ। तो मुझे भी यह लगने लगा कि केवल ट्वीट करने से क्या बात बन जाएगी, आप जमीन पर उतरकर सामने क्यों नहीं आ रहे हैं। लेकिन मेरी इस भ्रांति को anurag kashyap ने तोड़ दिया है। वह बीते दिन shaheen bagh पहुंचे, shaheen bagh पहुंचकर मंच पर भी आए, वहां पर प्रदर्शनकारियों को संबोधित भी किया anurag kashyap ने। और इसके बाद उन्होंने बहुत ही अहम बात की है। इस बात पर हमें बिल्कुल ध्यान देना चाहिए। जब एक महान निर्देशक भी ऐसी बात कह रहा है, उसको भी आप राष्ट्रद्रोही कह चुके हैं, जो जो विरोध कर रहा है वह राष्ट्रद्रोही है, लेकिन इस राष्ट्रद्रोही ने मोदी सरकार को निशाने पर लिया है। और क्या कहा है आइए हम आपको बता देते हैं। anurag kashyap कहते हैं कि मैं सरकार की बहुत सारी चीज़ों से असहमत हूँ, सरकार के पास दिल नहीं है, इनको प्यार की भाषा समझ में नहीं आती है, बस इसी तरह से हम लड़ सकते हैं शांतिपूर्ण प्रदर्शन करके, और आपकी जो मुहिम जारी है इसे बिल्कुल जारी रखिए। जो सड़कें बंद होने की बात की जा रही है, सड़कें बिल्कुल भी बंद नहीं हैं, प्रदर्शनकारी अपनी स्थिति पर बने हुए हैं और यह प्रदर्शन जारी रहना चाहिए। anurag kashyap इस बात को कहते हुए नजर आ रहे हैं। मोदी सरकार पर बड़ा निशाना साधा है और उन्होंने यह भी कहा है कि इस वक्त मौजूदा सरकार ने जो भी वादे किए थे उन वादों को करने में, पूरा करने में भी असमर्थ है। मैं इन पर विश्वास नहीं करता। भारत सीमाओं से नहीं बनता बल्कि यहाँ पर रहने वाले लोगों से भारत बनता है।
anurag kashyap एक बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, नैतिकता की जो सीमाएं होती हैं उसके दायरे में रहते हैं, मर्यादाओं को भी उठाकर परे नहीं रखते हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तरह, प्रवेश वर्मा की तरह, अनुराग ठाकुर की तरह, लेकिन तब भी उन्हें राष्ट्रद्रोही कहा जा रहा है। मुद्दा यही है कि आप सरकार से सवाल न करें। सरकार यदि दिन को रात कह दे तो आपको भी रात कहना है। यदि आप सरकार को वर्तमान की स्थिति बताएंगे कि नहीं दिन है रात नहीं है, तो वह परेशान हो जाएंगे और इस जुर्म में आपको, आपके ऊपर राष्ट्रद्रोह का मुकदमा लगाया जा सकता है कि आपने सत्ताधारी दल से सवाल कैसे कर लिया। क्या आज तक भारत के इतिहास में सत्ताधारी दल से सवाल किया गया है? वही यह सवाल रख देंगे। और न्यायालय, चुनाव आयोग, सीबीआई, ईडी, इनकी क्या स्थिति है यह आप बिल्कुल देख चुके हैं। तो इन पर कितना भरोसा करना है यह सवाल मैं आप पर छोड़ता हूं। इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। कार्यक्रम को लाइक अवश्य करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।